लगते हैं संजे राउट पर सितम का दौर इतनी जल्दी खत नहीं होने वाला है जेल में बंद संजे राउट निकलने के लिए पिंजरे में बंद पक्षी की तरह तड़प रहे हैं पड़पड़ा रहे हैं मगर शिंदे सरकार के एक फैसले ने राउट को कहीं का नहीं छोड़ा जेल में जहां अकेला पन, मच्छर और गंदगी नहीं जीने दे रहे वहीं अगर बाहर निकले तो जान को खत्रा खड़ा हो सकता है जी हां संजे राउट जेल में ज्यादा सुरक्षित हैं बजाए जेल के बाहर शिंदे सरकार के एक फैसले ने संजे राउट के साथ साथ नवाब मलिक समेट 15 नेताओं की जिंदगी को खत्रे में डाल दिया है अगर संजे राउट नवाब मलिक जेल से बाहर निकले तो उनकी जिंदगी मुसीबत में आ जाएगी हो तो ये भी सकता है कि उन दोनों को मार भी दिया जाए ये सब हम यूही नहीं कह रहे हैं दोस्तों बलकि इसके पीछे बहुत बड़ी वज़ा निकल कर सामने आ रही है लिखित में सरकारी परमान जारी हो चुका है तो क्या है पूरा मामला कैसे जेल से बाहर निकलते ही संजर राउट की जिंदगी को खत्रा हो सकता है आपको बताते हैं सब आप भी वीडियो को लाइक को शेयर कर अपना प्यार और सपोर्ट दिखाएं और कमेंट में इसे लेकर अपनी बात अपनी रहे ज़रूर रखें चैनल के साथ जुड़कर चैनल को सब्सक्राइब कर हमारी आवास बने तो महाराश्टे में एक ना शिंदे सरकार के फैसले से घमासान मचा हुए है शेफ सेनो और अन्सिपी के साथी कॉंग्रेस में भी खलबली मच कही है तरसल महाराश्टे की शिंदे और पन्वनी सरकार ने बड़ा फैसला लेते हुए महाविकास अगारी के 15 नेताओं की सुरक्षा को हटा दिया है जी हाँ, सरकार ने 15 नेताओं की सुरक्षा को पूरी तरह खत्म कर दिया है जो की महाविकास अगारी से जुड़े हुए है सरकारी आदेश में जारी हुई लिस्ट में सबसे पहला नाम संजे राउत का ही बताया जा रहा है जी हाँ, सुटों की माने तो जो आदेश सरकार की तरफ से सुरक्षा हटाने का जारी किया गया है उसमें पहले नमबर पर संजे राउत का ही नाम है इसके अलवा नवाप मलिक की सुरक्षा को भी सरकार ने पूरी तरह खत्म कर दिया है संजे राउत और नवाब मलिक के अलावा इस लिस्ट में पंद्रा और निताओं के नाम है सूतरों के मताबिक सरकार को लगता है कि इन सभी नेताओं को अब किसी भी तरह की सुरक्षा की जरूरत नहीं है इसलिए सरकार अब इनकी सुरक्षा पर अतिरिक पोर्स और पैसा दोनों ये व्यर्थ करना नहीं चाहती इसलिए सरकार ने सरकारी आदेश जारी करके इन सभी नेताओं की सुरक्षा को अब पूरी तरह से हटाने का पैसला ले लिया है और इसके लिए आदेश भी जारी कर दिया है अब सुरक्षा हटाने का पैसला पूरी तरह सरकार का है और शिफ से न या NCP के पास कोई भी वज़ा नहीं है कि वो इस पैसले का विरोध कर सकें मगर फिर भी नाना पटोले ने सरकार के इस फैसले के विरोध में बयान दिया है और चेतावनी देते हुए का है कि अगर किसी नेता के सथ किसी भी तरह की अन होनी हुई अनर्थ हुआ तो उसकी जिम्मेदार शिंदे सरकारी होगी सरकार के इस फैसले के बाद कॉंगरेस के प्रदेश अधिक्ष नाना पटोले ने कहा विपक्षी पार्टी का व्यक्ती हो या आम आदमी उनकी सरक्षा की जिम्मेदारी सरकार की होती है सरकारी यह तैक करती है कि वो किसी को सरक्षा दे या ना दे मगर सरकार को ये भी सुनिश्चित करना चाहिए कि कोई अप्रिय घटना किसी के साथ भी ना हो चाहे पिर वो नेता हो या फिर आम आदमी सरकार ने हमारी सुरक्षा खत्म कर दी हमारे पास इसका विरोध करने का कोई कारण नहीं है अगर सरकार को लगता है कि हमें सुरक्षा प्रदान करने की आवेशक्ता नहीं है तो हमें इस बात से कोई दिक्कत नहीं है मगर सरकार को भी ये तैकरना होगा कि हम सब की जिंदगी पर किसी भी तरह क्याफत ना आए नाना पटोली ने आगे कहा अब अतीत में बड़े बड़े राजनीताओं के साथ क्या कुछ हुआ वो सब जानते हैं राजीव गंदी और इंद्रा गंदी को किस तरह मार दिया गया ये सब के सामने है भगवान चाहे तो ऐसा किसी के साथ भी ना हो मगर किसी के साथ भी किसी भी तरह का अनर्थ हुआ तो हम इसके लिए पूरी तरह से शिंदे सरकार को ही दोशी ठराएंगी तो अब इस तरह का डर नेताओं के बीच में आने लग गया है नेता बुरी तरह के से डरे हुए है सुरक्षा हटाने के पैसले के बाद नेताओं का डर कुछ यू निकल कर सामने आ रहा है उन्हें राजीव गांदी और इंद्रा गांदी जैसा हाल होने का संकेत मिल रहा है इसलिए सबी नेता बुरी तरह डरे हुए है हाला कि अब कांग्रिस की तरफ से सरकार के इस फैसले पर सवाल उटने शुरू हो गए है मगर शेफ सिना और नेता ने इस फैसले के खिलाफ एक शब्द भी नहीं कहा मगर अब खबर है कि जैल के अंदर बंद संजर राओ सरकार के पैसले से बहुत निराश है उन्हें डर है कि कहीं जैल से बाहर निकलते ही उनकी जिन्दगी पर किसी तरका खत्रा ना आ जाए अब किसी को भी सुरक्षा तभी दी जाती है जबकि उसके जिन्दगी को किसी भी तरका खत्रा होता है और सुरक्षा हाटाने का मतलब है कि उसकी जिन्दीकी पर फिर से खत्रा बन चुका है और इसी बात को सोच सोच के संजर रौट की जेल के अंदर हालत खराब हो रही है अब आगामी 2 नवंबर को संजर रौट की नियाए खिरासत खत्म होने जा रही है और इसी दिन रौट की जमानत याचिका पर भी सुनवाई होगी अब जमानत मिलती है तो भी संजर रौट को परिशानी हो सकती है क्योंकि अब बिना सुरक्षा के संजर रौट को रहना होगा और अगर जमानत नहीं मिलती है तो भी निराशा की यह बात है चुकी उसके बाद फिर उन्हें जेल में ही रहना होगा तो अब संजर आउत के लिए आगे कुआ और पीछे खाई वाली स्थिति हो चुकी है वैसे शिंदे सरकार के सुरक्षा हटाने वाले फैस्ते पर आपका क्या कहना है दोस्तों कमेंट में से लेकर आप भी अपनी बात अपनी राइज जरूर रखें और वीडियो को लाइक और शेयर कर अपना प्यार और सपोर्ट भी जरूर दिखाएं इस महायुती गटबंदन में बीजेपी महाराष्ट नवनिर्मान सेना और शिंदे गुट शामिल होंगे अभी तक इसको लेकर किसी भी तरह का आपचारिक एलान तो नहीं हुआ मगर मराठी अकपारों में खबरें जोर शोर से चल रहेंगे कि एकना शिंदे और बीजेपी के साथ महाराष्ट नवनिर्मान सेना के राजठ ठाकरे आ जाएंगी और यही तिनों मिलकर महायुती बनाने जा रहे हैं महाराष्ट के तक्रीबन हर मराठी एडिशन में यही खबर चप रहे हैं कि आने वाले महानगर पालिका चुनाओ के मद्दे नजर महाराष्ट के सियासत में महायुती नाम का गठवंदन बनने जा रहा है इस गठवंदन में एकना शिंदे बीजेपी और एमेनस यानी की राश ठाकरे शामिल होने जा रहे हैं माना जा रहा है कि महाविकास अगारी की तरच पर यह महायुती बनाई जा रही है अब अकपारों में तीनों पार्टी के नेताओं के इस मुस्कुराती तस्वीर ने तो जेल के अंदर बन संजर राउत को बुरी तरह हिला कर रख दिया दरसल कोट के आधेश के मताबिक संजर राउत को जेल में अकबार पढ़ने की छूट है इसलिए राउत को बाहर की हर अपडेट पता होती है अब सूतरों की माने तो 26 अक्टबर को जैसे ही राउत अपना अकबार पढ़ रहे थे तो वो अचानक पसीना पसीना हो गए और जेल में चिलाने लगे जिसके बद आस पास के सेल के कैदियों के बताने पर जेल का स्टाफ राउत के पास पहुचा और पूछा कि क्या हुआ क्यों चिला रहे हो मगर राउत ने यहाँ पर कुछ भी कहने या बताने से इंकार कर दिया अब भले ही राउत ने यहाँ पर कुछ ना बताया हो मगर सूत्रों की माने तो राओ तब से ही पेचैन हुए हैं जब से उन्होंने अकबार को पढ़ना शुरू किया और 26 अक्टुबर को लगबग हर मराथी अख़वार की हैडलाइन अख़बरों में महायूती गटपन्दन का जिक्र था हर अकबार के फ्रंट पेच पर शिंदे राज ठाकरे और देवेंदर पर्वनिस की ये तस्वीर छपी हुई थी जिसमें एक तरफ शिंदे खणे हैं और दूसरी तरफ पर्वनिस और बीच में राज ठाकरे हैं और दोनों नेता राज ठाकरे को फूलों का सजावा बुके दे रहे हैं और तीनों के चेहरों पर विजए ही मुस्कान है अब इस तस्वीर को देखने के बाद और खबर को पढ़ने के बाद तो संजर राओत के हालत खराब होनी ही थी इस तस्वीर से साफ दिख रहा है कि राज ठाकरे भी अपशिंदे और बीजेपी खेमे में जा रहे हैं और आने वाले सबी चुनाव ये तीनों पार्टी एक साथ मिलकर लड़ेंगी ये तस्वीर इस बाद का साफ संकेत दे रही है अब संजय राओत के लिए वाकई में ये तस्वीर बेचैनी भरी है क्योंकि अगर संजय राओत अब भी उद्व ठाकरे ग्रूप के साथ है तो इस तस्वीर को देखने के बाद उन्हें समझ में आ चुका होगा कि अब मुंबई और माराष्ट के सियासत उनके हाथों में कभी नहीं आने वाली वहीं खबरें ये भी हैं कि संजय राओत जेल से वापसी की उमीद राश्ठाकरे से लगा कर बैठे थी उन्हें कहीं न कहीं उम्मीद थी कि राज ठाकरे जेल से निकलने में उनकी मदद करेंगे मगर अब राज ठाकरे तो शिंदे ग्रूप में चले गए हैं ऐसे में संजर रौप की जेल से बाहर आने की उम्मीद भी पूरी तरह खत्म हो चुकी है